हलो स्टेंड स्वागत आप सबका अनपढ़ चैनल की बेसिक लेक्टरल सर्कीट की लेक्चर सीरीज में और आज हम पढ़ने वाले हैं मैकसिमम पावर ट्रास्फर थोरम इंट एसी ठीक है अगर हम बात करें नेट ट्रइटोरेम में तो नेट ट्रोट परूरम से हम लोग पढ़ते हैं पहले सूपर पोजिशन ठैलविंड नॉट्ट अन मैकसिमम पावर यह सब थोरम्स जो हैं आपकी सिमिलरली जैसे आपकी डी स के लिए थोड़ा different होती है ठीक है अगर हम बात कर रहे है maximum power transfer theorem मैक्सिमम पावर transfer theorem का statement क्या होता है maximum power transfer theorem हमें बताती है कि आपके load की value क्या होनी चाहिए ताकि आपके load के across जो है maximum power transfer हो सके ठीक है मतलब यह आपकी जो है load की क्या बताती है load की value बताती है जो तो आपकी load के अक्रोल जो है maximum power transfer हो सके ठीक है अगर हम बात करें DC के case में आपको जो है अच्छी तरीके से बताया है maximum power transfer theorem के बारे में आई बटन पे आपको जो है उसका link मिल जाएगा फिर भी उसके लावा अगर आपको हलका सब्सक्राइब दोबारा से एक बार आईडिया दे दें अगर आपका जो है इतना जो है आप दो with the help of जो क्या बोल सकते हैं थैल्विन equivalent जो है आप ये बना सकते हैं आपका कोई voltage source है और उसके क्या है उसके साथ series में resistance है ठीक है किसी भी network को जो है आप जो है एक voltage और equivalent resistance है replace कर सकते है ठीक है तो अगर यहाँ पे load resistance की value क्या होगी ताकि जो है इस load के maximum power flow हो सके तो आपकी जो है उस RL की value load resistance की value जो है आपकी RTH हो जाती है या आप इसे कह सकते है source resistance के equal हो जाती है ठीक है जब हमारा load resistance source resistance के equal हो जाता है तब ही हमारे load के अक्रो जो है maximum power transfer theorem applicable होती है ठीक है इसके अलावा एक और चीज़ यहाँ पे आपको लोगों को ध्यान लगनी है हम क्या करते है maximum power transfer theorem में आप जो है load की value find out करते है इसका मतला हमारा load क्या होता है load हमारा variable होता है ठीक है तो इस point को जो है आप हम दुबारा से यहाँ पे remember कर देते है maximum power transfer theorem हमेशा load के cross लगती है और load हमारा क्या होता है variable load होता है अगर आपका कोई fixed load यहाँ पे लगा हुआ है तो आपकी maximum power transfer theorem applicable नहीं होगी ठीक है तो आपका जो है यहां से AC में भी हम इस चीज को पढ़ेंगे, DC में हम अच्छी तरही किसे जान सकते थे, हमने अच्छी तरही किसे पढ़ा था कि हमारा maximum power transfer theorem जो है, load के across लगती है, load हमारा variable होता है, ठीक है, अभी तक जो है हमारे पास, जब हमने इसकी DC में analysis करी, तो DC में ऐगर हम components देखें, तो DC में हमारे पास जो है load के नाम पर केवल और केवल एक components हो, resistance, ठीक है, मगर जब हम AC में बात कर रहें, तो AC में हमारे पास जो है दो और components L और C आजाते हैं, ठीक है जिसका अगर कहें क्या is, reactive, intermittent, जिसका जो है L और C आजाते हैं, L के बारे मगर हम बात करें तो XL हो जाता है inductive reactance और इसका जो है XE हो जाता है ठीक है तो कहीं न कहीं यह सब चीजें जो है हमारी जो है इसके लिए important role play करने वाली है ठीक है तो इसके बारे में भी जो है similarly हम वैसे ही analysis करेंगे जैसा हमने जो है DC के case में किया था और फिर देखेंगे यहां से क्या-क्या चीजे निकल के आ रही है ठीक है यह बहुत tricky है maximum power transfer theorem AC में जो है इसके अच्छे-च्छे से questions आते हैं इसके questions क्या आते हैं बिल्कुल theoretical portion वाले questions आते हैं जो अग्दम आपने क्या किया यह आपका कोई VTH है और अगर यहां पर कहें आप जो source resistance जो आपने कहा है इसको आपने रख दिया है यह आपका हो गया है जैड़ टीच ठीक है चलिए आपको क्या करना है आपको जो है load resistance की load resistance कहेंगे यहाँ पर यहाँ पर चूंकि हम मैं बात करना हूँ AC में तो load impedance यहाँ पर terms आ जाएगी ठीक है चलिए यह कुछ इस तरीके से figure यहाँ पर इसका कुछ हो गया है और यह आपका जो है ZL है ठीक है आपको क्या करना है इस ZL की value find out करनी है ताकि जो है इस ZL के across आपकी maximum power flow हो सके ठीक है चलिए अगर हम बात करें ZL के बारे में तो ZL जो आपका क्या होगा आपका जो है RL plus JX होगा resistance part plus reactance part ठीक है अब जो है यहाँ पर अभी आपको क्या कहा था आपकी maximum power transfer थूरं जो है कब वो applicable होती है जब आपका load variable होता है मतलब इस circuit में आपको देखना है यह circuit जो है हमारा load के across जो है maximum power कब vary करेगा ठीक है अब देखिए यहाँ पर आपके क्या क्या case हो सकते है यहाँ पर जो है आपका सबसे पहला case बनता है case first जिसे मैं कहूंगा जहाँ पर आपका RL क्या हो RL आपका जो है variable हो and आपका X क्या हो fixed हो मतलब आपको जो है उसने load कुछ दिया उसका resistance variable कह दिया और उसने कहा है आपका X fixed है ठीक है चलिए दूसरा case यह हो सकता है कि आपका RL को क्या कर दे fix कर दे load resistance fix हो जाए और load react strength आपका variable हो जाए ठीक है यह दो case हो सकते है तीसरा क्या हो सकता है तीसरा आपका ये भी हो सकता है कि आपके RL और X क्या हो दोनों के दोनों जो है आपके variable हो ठीक है फोर्थ और बहुत important case है बहुत जगा direct question आता है कि आपका केवल और केवल RL circuit में हो ठीक है only RL हो ठीक है आपका क्या हो जाए उस case में and X की value 0 हो जाए क्योंकि load की बात है ठीक है चलिए आपको लग रहा होगा कि क्या सर ऐसा case भी हो सकता है क्या XL only हो जाए और आपका जो है RL क्या हो जाए आपका RL 0 हो जाए ठीक है चलो थोड़ा सा जो है अभी पहले current की direction देते है इस 5 point के बारे में हम थोड़ा तब बात करेंगे ठीक है चलिए आपका जो है इस circuit में आई current flow हो रही है ठीक है चलिए यहाँ पर जो है आई current flow हो रही है तो क्या कर सकते हैं आप इस circuit में इस I की value निकाल सकते हैं ठीक है चलिए आपका जो है JTH को भी थोड़ा सा अच्छे से अंडर तोर देते हैं इसको मैंने लिख लिया है RTH प्लस JXTH ठीक है चलिए अब यहां से जो है आप अगर आपको कहा जाए इस वाले लूप में जो है आपके VL लगाएं तो आपका VTH हो जाएगा आपका I अंदर जो है आपका RTH प्लस RL एक साथ आपका आ जाएगा और प्लस JXTH प्लस XL जो है आपका यह हो गया है ठीक है चलिए अब यहां से जो है आप क्या कर सकते हैं आप जो है I की वैल्यू निकाल सकते हैं मैं सीधा जो है इसे डेरेट क्या कर रहा हूँ V upon magnitude of Z की फर्म में लिखे ले रहा हूँ Z क्या हो जाएगा इसका प्लस ZL का सम ठीक है तो आप यहां से जो है डेरेक्ट क्या लिख सकते हैं आपका जो हो जाएगा वो हो जाएगा VTH upon Z की वैल्यू क्या हो जाएगी आपकी Z की वैल्यू जो हो जाएगी real part का square plus imaginary part का square Z क्या होता है आपका Z होता है आपका mod of Z क्या होता है under root R square plus X square ठीक है तो यहां से आपका हो गया है यह load के across जो है आपको maximum power निकालनी है ठीक है तो maximum power बाद में निकालनी है ठीक है तो maximum power बाद में निकालनी है ठीक है तो आपकी maximum power transfer theorem जो है वो आपकी हम निकाल रहे हैं PL के बारे में load के across power में वो आपकी क्या हो जाएगी वो हो जाएगी आपकी I square into आर ऐल ठीक huh? चूंकी हम कौन सी power निकाल रहे हैं? हम निकाल रहे हैं आपकी active power या जिसे कह सकते हैं average power ठीक है? देखें, power आपकी तीन होती हैं एक होती है S, एक होती है P, एक होती है Q जिसको S को क्या बोलते हैं? कोई लोग complex power झी बोलते हैं RL और यह हो जाएगी आपकी I² XL ठीक है तो अब देखिए अगर मैं यह वाला केस लेता कि सर्किट में जो केवला केवल आपका XL है RL की value 0 है तो आपकी active power क्या हो जाती active power 0 हो जाती आपका maximum power transfer theorem लगाने का कोई logic नहीं बनता है ठीक है इसलिए जो है यह वाला केस हम लोग consider नहीं करेंगे यह चार केसों को consider करेंगे और यहां से आप समझ गया है कि यह power आप जो है निकाल रहे हैं ठीक है चलिए अब क्या होगा इसके बारे में जो हम थोड़ा सा analysis करेंगे ठीक है तो यहां से अब आप देखिए आपको क्या करना है आपको maximum power transfer theorem आपको क्या कहती है आपको बताना है कि load की value क्या होगी ताकि आपके load के अक्रो जो है maximum power flow हो ठीक है तो आप क्या करेंगे यह इस power को differentiate करना पड़ेगा इसकी maximum value ऐसी तो निकालते हैं न क्या करते हैं उसको 0 निकालते हैं फिर कोई condition आती है वह condition आपकी circuit में maximum power transfer करवाएगी ठीक है चलिए अब आप यहां पे देखिए इसमें जो है हम सबसे पहला case consider करेंगे जब आपका क्या हो जब आपका rl variable हो और x क्या हो आपका x fix हो ठीक है case first जो हम यहां पे consider करेंगे सबसे पहला case जो है एक एक करके जो है इन case को आपको यहां पे बताया जाएगा शुरुवात में concept build up कराने के लिए पूरा differentiation करके कराया जाएगा और बाद में जो है आप जो है direct आपको result बता दिया जाएगा कैसे कैसे आता है और फिर आपको यह सब calculation करने की जरूरत नहीं है बट यह basics है तो यह बताना जरूरी है ठीक है case first क्या है आपका case first आपका है जब आपका RL को क्या कहा है हमने RL को आपने कहा है RL आपका variable है और X आपका क्या है X आपका circuit में fixed है XL ठीक है यहां पे चलिए XL इसको DPL upon DRL करना पड़ेगा is equal to 0 मानना पड़ेगा क्योंकि आप क्या करोगे आप P को RL के reference में क्या करोगे differentiate करोगे क्योंकि यह चीज variable है ठीक है अब जब यह चीज variable है यहां से इस जडल को थोड़ा सा यहां पर दिख लिए तो मैं मेरे लिए क्या हो जाएगी थोड़ा सा differentiate करेंगे तो आप क्या कह सकते है अब यह आपकी PL आपे आ गई है आप क्या कर दीजे आप इस PL में जो है आप क्या कर सकते है I की value पुट कर दीजे I की value आपकी हो गई है VTH square into RL और यह आपका जो हो गया है यह हो गया है आपका RTH plus RL का square और यहां से आपका हो गया है XTH plus XL क इसक्वाइर ठीक है अब यहां से जो है आपकी आई निकल गई है अब आपको क्या करना है इसको डिफरेंसेट करना है यह आपका पी अपॉन क्यू की फॉर्म में है तो पी अपॉन क्यू की फॉर्म में कैसे डिफरेंसेट करते हैं पहले जो है आप क्या कर लेंगे आप जो ह denominator को जो कातियों RTH plus RL का square और यहां से हो गया है आपका XTH plus XL का square ठीक है और इसके साथ जो है क्या multiply हो जाएगा इस वाले का differentiation RL के reference में ठीक है तो यह सीधा का सीधा जो आपका आ गया है VTH square ठीक है अब next term जो आएगी next term जो है यह हो जाएगी फिर minus इस वाले को लिख लिएगे आप इस टेमें पर जो कातियों VTH square RL अब जो है आप क्या करेंगे इस वाले का differentiation करेंगे with reference of RL ठीक है तो पहली वाली terms के वल consider कहो पाएगी क्योंकि दूसरी वाली का क्या हो जाएगा RTH plus RL चूंकि यह क्या है यह fixed term है तो इसका वैसे ही zero हो जाएगा ठीक है अब आपके पास यह आ गया है जो जो चीज cancel हो यहाँ से VTH दोनों में कॉमा ने VTH square तो cancel कर दिया और इसको आपने क्या कर दिया है इसको जो है आपने open कर दिया है A plus B का whole square का formula बन रहा है तो इस तरीके साब जो है इसको क्या कर सकते हैं इसको आप open कर सकते हैं तो यह आपका हो जाएगा RTH का square plus RL का square plus 2RTH RL ठीक है plus इसको ऐसे ही रहने दीजिए XTH plus XL का square यहां से यह minus 2RL RTH और minus 2-2RL square ठीक है चलिए अब जो है कुछ-कुछ terms आपस में यहीं पर cancel out हो जा रही है उसको जो है हम यहीं पर फटा-फट क्या कर देंगे उसको जो हम यहीं पर cancel कर देंगे ठीक है और यह आपको निकालनी RL की value है यह minus RL square हो जाएगा तो आप लिख सकते हैं कि आपका जो क्या जाएगा आपका RL square is equal to RTH square plus XTH plus XL का square ठीक है आपको क्या करना है? load resistance variable है इस RL की value आपको find out करनी है तो आपके इस RL की value हो जाएगी आपके RTH का square plus XTH plus XL का whole square ठीक है तो यह आपकी क्या है आपका पहला case आया जब आपका केवल RL variable हो तो उस समय पे आपके जो है load resistance की value क्या होगी वो आप इस तरीके से find out कर सकते हैं ठीक है? चलिए भी आपको हलका हलका समझ आ रहा होगा कोई बात नहीं अभी फिलाल आप केवल यह value नोट कर लीजिए last में हम जो एक numerical करेंगे जिसमें हम जो है इन चारों case को consider करेंगे तो वहाँ पे जो है आपके यह बिल्कुल अच्छी तरीके से एक बार आपको अच्छी तरीके से clear हो जाएगा ठीक है? तो यह आपका हो गया है पहला case जब आपका जो है RL variable था ठीक है? अब इस तरीके से जो है हम जो है case 2 भी इसका निकालेंगे जिस case में जो है आपका क्या होगा? जिस case में आपका जो है XL variable होगा और RL क्या होगा? आपका fixed होगा ठीक है? बार बार आपको differentiation करने की जरुत नहीं है चलिए एक एवल दूसरी बार differentiation करेंगे उसके बार जो है exam में आपको ऐसा कुछ है? नहीं करना है ठीक है? आपने case 2 क्या कहा? जब आपका जो है XL क्या हो? एकसेल आपका variable हो और आपका RL जो है इस case में आपका RL हो गया है fixed ठीक है? तो आप देखिए इस समय पे जो main important चीज़ है वो आपको ध्यान लखनी है इस समय पे जो है आपको क्या करना पड़ेगा? आपको जो है DPL upon DXL निकालना पड़ेगा क्योंकि आपको जो है XL के reference में differentiate करना पड़ेगा क्योंकि जो variable चीज होती है उसी के reference में क्या किया जाता है? उसी के reference में जो आपका differentiation किया जाता है ठीक है? तो चलिए जब आप इसका differentiation करोगे तो जब P upon Q की terms में है तो Q into इसका differentiation XL के reference में ये क्या है? ये आपका जो है fixed है तो ये वाली value हो गई है 0 आपका जो direct आ जाएगा दूसरी वाली terms जाजाएगी सीदा direct minus ये वाली term VTH square into RL ठीक है? और इसका differentiation XL के reference में ठीक है? तो इस terms का क्या हो जाएगा? ये वाली है इस time पे भी इसके लिए fix इसका 0 तो केवल और केवल आपका हो जाएगा 2 X TH plus XL ठीक है? तो यहाँ से जो है आप क्या कर लेंगे? यहाँ से जो आप इसकी value को 0 put करेंगे तो आपको जो relation मिल जाएगा आपको X TH is equal to minus XL ठीक है? या आप क्या कह सकते हैं? आपको जो है load वाला reactance निकालना है तो आप इसे ऐसे लिखेंगे ये ज़्यादा सही है XL is equal to minus X TH ठीक है? तो आपका जो है XL की value minus X TH होगी ठीक है? जब आपका जो है XL variable था और RL आपका fixed था ठीक है? चलिए अब बात करते हैं इसका case third की case third जो है आपका case first और case second का क्या है? case first और case second का combination है जब आपका RL and XL आपके दोनों के दोनों क्या है? RL and XL आपके दोनों के दोनों variable हैं तो उस समय पे आपका क्या value होगी? उस समय पे आपकी जो है source, आपका जो है load ämperidence jो होगा वो आपका जो है, क्या हो जाएगा? वो आपका source impedance का complex conjugate होगा, ठीक है? यह कौन सा case है जब आपका RL और XL दोनों के दोनों variable है मतलब आपके ZL की value क्या जाएगी आपके ZL की value जो होगी वो होगी आपके –RTH –JXTH ठीक है यह case आपका third case हो गया है जब आपका RL और XL variable हो बहुत सारे लड़के इस definition को कहते हैं कि maximum power transfer theorem में आपका load source का complex conjugate होना चाहिए नहीं वो condition केवल और केवल कब है जब आपका circuit में load resistance और load reactance दोनों variable हो ठीक है और इसके अलावा जो है इसका कौन सा case आता है इसका आपका case 4 आता है जब आपका circuit में केवल और केवल क्या हो जब आपके circuit में केवल और केवल only RL आपका present हो मतलब आपका load जो है क्या हो load आपका जो है purely resistive हो तो उस case में जो आपके load resistance की जो value हो जाती है वो RL की जो value हो जाती है आपने पहले question में जो देखा था पहले question में आपका क्या आया था पहले question में आपने देखा था आपका जब only RL था जब आपका केवल जब आपका RL था और Excel आपका variable था तो उस समय पे जो आपकी value आई थी आई थी XTH का square और यहाँ पे था XL प्लस XTH का square ठीक है इस case में क्या हो गया है आपका circuit में केवल resistance है Excel वाला component नहीं है तो इस Excel की value रख दी है आपने 0 तो आप देख सकते हैं आपका जो है इस case में आपका load resistance की value जो आएगी वो आजाएगी आपके RTH का square प्लस XTH का square ठीक है यहाँ से आपका case 4 हो गया है ठीक है तो फटाफट से summarize कर लेते हैं चीजों को इन सारे के सारे जो है आपके चारों case में जो जो impedance आपका रहेगा उसकी value को लिख लेते हैं इसके बाद एक बढ़िया सा numerical करते हैं आपके दिमाग में सारे doubts आपके clear हो जाएंगे ठीक है चुंकि इतना तो अब आप समझ चुके हैं कि आपकी maximum power transfer theorem जो है कब लगती है load के cross लगती है load आपका variable होता है ठीक है तो सबसे पहला case क्या था case first आपने कहा था जब आपका क्या हो जब आपका rl variable हो और आपका xl fixed हो ठीक है तो उस case में जो है आपकी rl की जो value हो जाएगी maximum power transfer होने के लिए इस load के across maximum power transfer होगी उसकी value हो जाएगी rth का square xth प्लस xl का square ठीक है चलिए यह आपका हो गया है case first case 2 आपका जब आपका circuit में क्या हो जब आपका जो है xl variable हो और आपका जो है क्या हो rl आपका fixed हो ठीक है तो उस case में जो है आपकी load देखे उस case में आपका load resistance तो क्या रहेगा rl रहेगा आपका load reactance change हो जाएगा xl xl की value हो जाएगी minus xth ठीक है चलिए आपका case third क्या था case third आपका था जब circuit में आपके xl और rl आपके क्या हो दोनों के दोनों आपके variable हो तो आपका load resistance जो है आपका source resistance का complex conjugate हो जाता है ठीक है और case four सबसे important case अगर आपका जो है load cable और cable purely resistive हो only r आपका load पे हो and xl क्या हो जाए xl की value 0 हो जाए तो आपकी rl की value हो जाती है under the root rth का square plus xth का square ठीक है यह 4 case अभी यहाँ पे लिख दिये हैं ठीक है तो अब क्या करेंगे अब एक numerical करेंगे numerical में जो है इन 4 case को देखेंगे फिर आपको जो है अच्छी तरीके से समझ में आएगा ठीक है यह आपने note कर लिया होगा आपके अच्छी तरीके से हलका हलका feel आपको आने लगा होगा धीरे धीरे से कोई नहीं numerical अभी करेंगे तो आपके जो है सारे doubt एक साथ clear होने वाले हैं ठीक है देखें maximum power transfer theorem से numerical exam में नहीं आता है मगर इस से क्या आते हैं direct जो है इस तरीके के numericals आते हैं कि आप जो है आँख बंद करके भी numericals को कर सकते हैं ठीक है चलिए यहाँ पे जो ह कुछ था और यहाँ पर जो है एक impedance एक resistance ठीक है similarly यहाँ पर resistance एक reactance ठीक है ठीक है अव यहाँ पर जो question क्या है इस question में आपको सारे doubts आपके किलिएर हो जाएंगे यह जो है AB के across आपको बताना है कि इस circuit में जो है AB के across जो क्या हो गया maximum power transfer हो सके ठीक है यह अपका क्या आजाएगा यह आपका load reactance आजाएगा यह आपका load resistance आजाएगा ठीक है चलिए इसमें क्या करेंगे हम इसमें जो है इसको समझने के लिए ये नहीं कराएंगे केवल और केवल डब्बे की फ़र्म में आपको देंगे ठीक है चलिए इसके जो है हम तीन अलग-अलग केस के लिए आपको निकालेंगे कि आपको जो है मुझे जो है load impedance की value बतानी है सबसे पहले case में कहा है आपको load impedance की value बतानी है यहाँ पे क्या कहा load impedance की value बतानी है बाकि उसने कुछ नहीं बताया आपको की RL variable है कौन सा fix है क्या है मतलब अब आप सीधा सीधा कह सकते हैं इस समय पे आपका अगर load impedance जो है आपके source impedance का complex conjugate होता है ठीक है तो पहले question में पहले case में आपको क्या कहा find the value of ZL, load impedance की value find out कीजिए तो क्या करेंगे सबसे पहले आप जो है इस circuit का thalvin equivalent बनाएंगे ठीक है आपको ZL की value निकालनी है ठीक है और ZL जो है आपके इस case में क्या होने वाली है इस case में आपको ZL जो है आपकी ZTH की complex conjugate होने वाली है ठीक है तो A, B को क्या करेंगे आप उसको circuit से हटा देंगे और circuit में जो भी voltage source है उसको उसके internal resistance replace कर देंगे current source को भी internal resistance से replace कर देंगे मतलब voltage source आपके हो जाते है short circuit current source हो जाते है आपके open circuit ठीक है तो जब आप इसको A, B से देखोगे तो आपको जो है यह इस तरीके से दिखाई देगा इसका जो है load impedance से जो है आप इस end से आप देखोगे load impedance end से आप देखोगे तो आपको जो है यह कुछ इस तरीके का दिखाई देगा ठीक है यह आपका A हो जाएगा और यह आपका हो जाएगा B यह है आपका 8J6 8J6 ठीक है तो आपका जो है इस circuit का क्या कह सकते है जो जल्टी है जो आएगा वो क्या आजाएगा दोनों आपस मे पैलल में connected है पैलल में value half हो जाती है 3 4J ठीक है यह आपका जो है A B आ गया है मतलब इस circuit में जो आपका जो ZTH आया है ZTH की value आई है आपकी 3 प्लस 4J ठीक है आपको load resistance की value बतानी है स्वरी आपको load impedance की value बतानी है maximum power transfer के लिए तो ZL आपका क्या हो जाएगा ZTH का complex conjugate हो जाएगा complex conjugate का मतलब होता है कि ZTH में जहां जहां पे भी J है वहां पे आपको J को minus J से replace कर देना है ठीक है conjugate का मतलब समझ में आया ठीक है तो यहां से जो है इसका 3 minus 4J ठीक है तो अगर आपका load impedance 3 minus 4J होगा तब आपकी जो है इस circuit के across जो है maximum power flow होगी ठीक है चलिए यह हो गया है आपक पहला question अब क्या करा मैंने मैंने कहा जो आपका जो है यहां पे जो load क्या है जो आपका load impedance है उसकी value जो है आपको RL plus 3JDV है मतलब आपका load impedance के case में आपका जो है इसकी value क्या हो गई है इसकी value मैंने पहले से ही fix कर दी है kvL क्या कहा है मैंने आपका जो है RL variable है ठीक है तो इस case में आपको क्या करना है आपको load impedance की value निकालनी है load impedance क्या होगा load impedance आपका RL और XL का sum होगा XL आपको पहले से fix दिया हुआ है तो आप क्या करोगे kvL और kvL इस case में आप RL की value निकालोगे और आपके जो है क्या हो जाएगी उस RL की value हो जाएगी under the root of RTH square XTH plus XL का square ठीक है चलिए अभी हाँ पे देखिए यह आपका क्या आया था यह आपका JTH आया था आप इस JTH को break कर सकते हो RTH और XTH के form में तो यह हो गया आपका 3 plus J4 बोले तो यह चीज है आपकी RTH और यह चीज है आपकी XTH ठीक है तो यहाँ से आपका जो है RL की value क्या हो जाएगी आपके RL की value हो जाएगी अंडर दिरूट 3 का square बोले तो 9 XL की value है आपकी कितनी XL की value है 3 XTH की value है 4 4 का square तो यह कितना हो गया है 7 का square तो RL की value जो हो जाएगी 9 plus 49 बोले तो आप कितना हो गया है 58 तो अंडर रूट 58 आपकी RL की value हो जाएगी, मतलब इस case में जो है आपका load impedance की value हो जाएगी, under root 58 plus J3, ठीक है, तो अगर आपकी load impedance की value ये होगी, तब आपके जो है इस circuit में load के अक्रोज जो है maximum power flow होगी, ठीक है, ये आपने कव लिखा, जब आपका जो है load impedance में आपका जो है excel fixed data, ठीक है, ये दो question हमने यहाँ पे कर दिये है, अब तीसरा और सबसे अच्छा question इसका ये है, कि यहाँ पे जो है मैंने कहा, आपका jL जो अब इस case में है, वो jL जो है आपका, इस समय पे मैंने कहा, आपको वतानी है इसकी value, ये है आपका 9 plus JXL, ठीक है, load, यहाँ पे XL से आप इसको जो है inductive reactance वाला मत समझना, ठीक है, XL का मतलब है यहाँ पे load से, ठीक है, अब आप देखिए इस case में क्या हो गया है, इस case में आपका RL fixed हो गया है, और साथ में क्या है, आपका XL क्या है, XL आपका variable है, ठीक है, तो कौन सा हो जाएगा ये, आपका case 2 हो जाएगा, case 2 के case में क minus of XTH होती है, ठीक है, तो आपका XL हो गया है, यहाँ से minus 4J, ठीक है, तो अगर आपको कहें, इस case में आपके जो है, load impedance की value कितनी हो जाएगी, तो वो हो जाएगी आपकी 9 minus 4J, ठीक है, यह आपका हो गया है, case 2 वाला question था, और यहाँ पे हमने third question इसका किया है, ठीक है, important case और सबसे last case इसका बनता है, कि आपका जो यह load है, यह load जो है, आपका पूरा का पूरा जो है, purely resistive है, ठीक है, और आपको इस load resistance की value बतानी है, ताकि जो है आपके इस load के across जो है, maximum power flow हो सके, ठीक है, देखिए, मैंने यहाँ पे एक ही question में इतने सारे question कराए हैं, आप ऐस ना करना कहीं कि एक ही figure में आप भी सारे question करने लगे, आप जो है, अलग-लग figure बनाओगे, और अलग-लग questions को attempt करोगे, ठीक है, चलिए, यहाँ से last case क्या था, last case था कि आपका circuit में, R purely resistive है, load के across, ठीक है, तो यह क्या हो जाएगा, जब आपका purely resistive होता है, तो आपके load resistance की value क्या हो जाती है, load resistance की value आपके हो जाती है, RTH का square plus XTH का square, ठीक है, तो यहाँ से आपका load resistance हो गया है, RTH की value है, 3, तो यह हो गया है, 9, XTH की value है, 4, यह हो गया है, 16, तो आपका RL हो गया है, under root 25, या बोले तो 5 ohm, ठीक है, तो उस समय पे आपकी RL की value 5 ohm रहेगी, और आपक maximum power flow होगी ठीक है तो यहां पर जो है हमने क्या कर लिए है अपने चारों के चारों एक्जामपल हमने यहां पर देख लिए है और अब आपको जो है हलकी सी understanding आई होगी कि अगर आपका load में केवल और केवल resistance हो तो maximum power transfer होने के लिए load resistance की value क्या होती है case first आपका था जब आपका load में क्या हो केवल और केवल आपका rl variable हो excel fixed हो उस समय पे value क्या होती है case 2 पे आपका था excel variable था rl की value fixed थी value क्या होती है third case में आपके excel rl दोनो variable थे और fourth case में आपका load में केवल और केवल purely resistance था ठीक है तो इस तरीके से आपकी जो है maximum power transfer theorem आपकी AC में load resistance की value आप इस तरीके से find out कर सकते हैं ठीक है चाहे आप उसे load resistance कह दीजिए या load impedance कह दीजिए ठीक है यहां से direct question बनते हैं और जो है exam point of usage जो है यह बहुत बहुत important है और आहां पे जो है आपको मतलब बार बार वो कहा जाता है कि आपको values बता नहीं है ठीक है चलिए आपको practice इतनी हो गई है तो आपको जो है question और करवा देते हैं उस question में तो है आपको अब बिल्कुल भी doubt नहीं होना चाहिए ठीक है चलिए यहां पे जो है आपको कहा है कि यह आपका जो है कोई क्या है यह आपका जो है कोई so voltage दिया हुआ है और इसके across जो load है वो load जो है आपका 3 plus 4 j है और आपको कहा है आपको जो है क्या करना है आपको जो है इस rl की value बतानी है ताकि इस rl के across जो है आपकी maximum power flow हो सके ठीक है चलिए यहाँ पे क्या case हो रहा है आपका rl variable है मतलब load के across cable और cable आपका resistance है होना क्या चाहिए था ac circuit है तो आपको होगे side impedance होना चाहिए था आपका rl plus jxl type का होना चाहिए था मगर क्या हो गया है इसकी value हो गई है 0 या आप कह सकते हैं आपका load जो है purely resistive है तो इस circuit के across maximum power transfer होगी जब आपके rl की value जो है 9 इसका square plus x का square तो यह होगे है आपका 16 तो यह होगे है आपका under root 25 यहाँ बोल दीजे rl की value हो गई है आपकी 5 ohm इस circuit के across maximum power तब flow होगी जब आपके load resistance की value हो जाएगी 5 ohm चलिए यह था question number first यहाँ आपने निकाल दिया अब मैंने कहा यहाँ पे जो है क्या है आपका impedance है और आपको जो है zl की value बतानी है क्या होगी तो आपको पता है आपका zl क्या हो जाएगा maximum power transfer के लिए इसका complex conjugate source resistance का complex conjugate यह आप कह सकते है उसकी value हो जाएगी rth minus jxth ठीक है इस question में अगर आप देखें तो आपका rth है 3 और आपका th है 4j तो आपके जो है load resistance की value sorry stamp पे load impedance की value हो जाएगी 3 minus 4 यह जब आपका होगा क्या हो सकते हैं इसे आपका load resistance जो है आपके source resistance का अगर complex conjugate हो तो आपका maximum power flow होता है तो उस case में यह हो जाएगा ठीक है तो देखें आप जब आपका load purely resistive था तो उस time पे resistance की value कुछ आ रही थी जब आपका load के cross क्या है resistance और inductance दोनों component है या reactance आप कहा देजी inductive reactance इस तरीके के component है तो आपने निकाल दी है ठीक है अब बात आती है वो maximum power होती कितनी है ठीक है DC में निकालते थे वैसी ही आप यहां पे निकालोगे ठीक है तो यहां पे जो है हलकी सी आपको maximum power transfer theorem के understanding हुई होगी यह exam point of view से बहुत important है ठीक है तो दोस्तों आपको यह मेरा वीडियो कैसा लगा आप जो है मुझे comment box में बताइए आप लोग जो है comment नहीं करते हैं तो उससे हम लोगों को motivation नहीं आता है हमें लगता है कि आप सायद पढ़ नहीं रहे हैं देखे YouTube में क्या है बहुत सारे आज की डेट में teacher पढ़े हैं काफी अच्छे अच्छे teachers हैं तो आप किसी भी teacher से पढ़ लीजी अच्छी बात है देखे ऑन्लाइन आज जो है resources जो है बहुत easily available है जहां मैं बात कर रहा हू है आपके दिमाग में होना चाहिए कि यह यह topic यह यह चीजे मेरे को cover करनी है फिर मुझे test series देनी है फिर यह करना है फिर यह करना है ठीक है चुकि अगर मैं बात कर रहा हूँ basic electrical की तो basic electrical के हमने जो है यहां पे जो हैं हमारे करीवन 30 तो यह lecture हो चुके हैं और इसके अलाव 35 से 40 क्लास आपकी जो है basic electrical circuit की हो गई है जो कि आपके जो है basic build up करने के लिए बहुत काफी सही है ठीक है तो अगर आप अभी भी बिल्कुल नए हैं तो आप जो हमारे basic electrical circuit की पूरी सीरीज को देखिए CTQ सीरीज को देखिए और फिर जो है questions को solve कीजिए तो आपको जो है क्य लगेगा धीरे धीरे आपका basic build up होने लगेगा ठीक है चलिए आप करते हैं काम की बात देखिए हम लोग आप लोगों से motivate होते हैं आप लोगों का काम है हमको motivate करना आपके लिए क्या है गुरु दक्षणा यही है हमारे वीडियो को क्या करना है आपको ज्यादा से ज्याद को subscribe कराईए और ठीक है अभी हम इलक्ट्रिकर और अलेक्ट्रोनिस ब्रांच में जो है अनपड जो है थोड़ा फैल चुका है ठीक है दो ब्रांचें अभी चल रही है धीरे धीरे हमारी कोशिच और ब्रांचों को भी जो है इंट्रिडूच करने की होगी तो फिलार और चैनल के साथ जूड़े रहिए और इलेक्ट्रिकल इंजिनिरिंग पढ़ते रहिए